तो hello friends, welcome back to your channel. तो जैसे कि आपको पता है kgmu का bsc nursing का फॉर्म आ गया है। तो इस वीडियो में हम पूरी तरीके से डिस्कस करने जा रहे हैं कि इस फॉर्म को कौन भर सकता है, क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कैसे आपको फॉर्म भरना है, एप्लीकेशन फीस क्या है, एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है, किस डेट को एग्जामिनेशन होना है, कितनी सीट्स है और क्या रिजल्ट होगा। कंप्लीट डिस्क्रिप्शन इस वीडियो में है, आपकी सारी कंफ्यूजन हम दूर करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम जरूर करेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, क्योंकि नर्सिंग के सारे वीडियोस और प्रिपरेशन वीडियोस हम आपको प्रोवाइड करते रहते हैं। तो वीडियो की तरफ चलते हैं। तो आपको पता है kgmu का bsc nursing का फॉर्म आया है। सबसे पहला जो इशू आ रहा है कि बच्चे फॉर्म नहीं ढूंढ पा रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक लिंक दे रहा हूं, इस लिंक को नोट कर लीजिए। देखिए kgmu dot O R G dot job opportunity dot P H P, ठीक है। ये लिंक जो मैंने दिया है, इस लिंक को आपको मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में भी दे दे रहा हूं। वहां पे आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट इसकी जहां पे फॉर्म आया वहां पे वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे, K G M U dot O R G job opportunities dot P H P, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे। जब आप क्लिक करेंगे तो ऐसे पेज पे आएंगे। जब इस पेज पे आएंगे, देखिए यहाँ पे बहुत क्लियरली kgmu की वेबसाइट है, ठीक है। कई बच्चे नहीं ढूंढ पा रहे थे। ये देखिए नवंबर 25 2021 BSc nursing course 4 year entrance examination, बिल्कुल क्लियर है। क्लिक करेंगे आप सीधे वहां पे जॉब पे चले जाएंगे। अप्लाई now option आ रहा है, लास्ट डेट दिया हुआ है 11 दिसंबर। ये वेबसाइट की इंफॉर्मेशन है, ठीक है। मैं डायरेक्ट वेबसाइट से आपको दिखा रहा हूं। ओके, जैसे ही आप यहां पे क्लिक here करेंगे आप एक नए पोर्टल पे आएंगे जो यहां पे है, ठीक है। इस पोर्टल पे देखिए King George Medical University, Shamnia Road, Chowk, Lucknow. Okay, यहां पे बहुत क्लियरली लिखा हुआ है कि BSc nursing course 4 years, application form है ऑनलाइन, ऑनलाइन भरना है आपको, 26 तारीख से भरना स्टार्ट करना है। 11th of December is the last date of application. 26th of November से आपको स्टार्ट करना है फिल करना फॉर्म, और लास्ट डेट आपकी 11th दिसंबर है। एक एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो आपको सबसे पहली बात है यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा। यहाँ ऑप्शन आ रहा है click register now for filling the form, ठीक है। और यहाँ फिर आपको लॉगिन जब आप बना लेंगे, एक बार आप रजिस्टर कर लेंगे, फिर आप लॉगिन करके पेमेंट करेंगे और अपना फॉर्म कंप्लीट करेंगे। आइए सबसे पहले चलते हैं ब्रोशर की तरफ। तो देखिए यहाँ पे ब्रोशर इन्होंने प्रोवाइड किया है, ये bsc nursing का ब्रोशर है। ये ब्रोशर का पीडीएफ भी मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, सारे कंफ्यूजन आप वहां पढ़ के दूर कर सकते हैं। इस ब्रोशर से हम एक एक चीज डिस्कस करते हैं। bsc nursing kgmu का ये ब्रोशर है, इंपॉर्टेंट डेट्स देख लीजिए। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करते हैं, देखिए यहाँ पे twenty six of November online application आपको भरना है, स्टार्ट करना है, ठीक है। 11 दिसंबर लास्ट डेट है, आपको भर लेना है। इंपॉर्टेंट चीज ये है, 11 दिसंबर के ठीक 6 दिन बाद 17 दिसंबर को वेबसाइट पे एडमिट कार्ड आ जाएगा। एडमिट कार्ड में एक और भी चीज है, जिसकी 17 दिसंबर को नहीं आता एडमिट कार्ड, तो वो एटीन्थ ऑफ दिसंबर एक दिन बाद जाके kgmu ऑफिस से 100 रुपीज का अलग से पेमेंट देके वहां पे एडमिट कार्ड निकाल सकता है, ठीक है। वैसे एडमिट कार्ड वेबसाइट पे आ जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। किसी को प्रॉब्लम आ रही है तो after one day eighteen of December जाके आप 100 रुपए देके वहां से एडमिट कार्ड आप हार्ड कॉपी में ले सकते हैं।
दो दिन बाद ठीक एंट्रेंस एग्जामिनेशन होना है नाइनटीन ऑफ दिसंबर को, ठीक है। वीडियो ध्यान से देखिए, 11 से 2 घंटे दो पीएम मतलब तीन घंटे का पेपर होगा, ठीक है। और जब एडमिट कार्ड आएगा तो आपको प्लेस ऑफ एग्जामिनेशन, आपका जो सेंटर पड़ा है, डेट क्या है, रिजल्ट की, ये सारी इंफॉर्मेशन वेबसाइट पे बाद में आ जाएगी। ये सेकंड इंपॉर्टेंट चीज बात करते हैं, कितनी सीट्स अवेलेबल है। ये भी स्टूडेंट का कंफ्यूजन रहती है कि सीट्स कितनी है। ओके, तो सीट मैट्रिक्स की बात करें, टोटल यहाँ पे देखिए 110 सीटें हैं। कितनी है? 110 सीट्स के लिए आप फाइट करेंगे, ठीक है। कैटेगरी बनी हुई है, एक एक चीज डिस्कस करते हैं। अनरिजर्व जनरल कैटेगरी की 40 ओपन सीट्स हैं, ठीक है। बाकी जो उसमें कैटेगरीज आती हैं, एफएफ फ्रीडम फाइटर हो गया, आपका फिजिकली हैंडीकैप हो गया, नेशनल कैडेट कॉर्प्स का हो गया, तो उसके लिए टोटल मिला के 44 सीट अनरिजर्व्ड है, ठीक है। वन सीट, ये एफएफ क्या है? एफएफ है फ्रीडम फाइटर, ठीक है। ईए क्या है? ये है आपका एक्स आर्मी, ठीक है। और एनसीसी नेशनल कैडेट कॉर्प्स वालों को एक परसेंट सीट्स है, लेकिन यहाँ कोई सीट अवेलेबल नहीं है यहाँ पे, ठीक है। और फिजिकली हैंडीकैप के लिए पांच परसेंट रिजर्व। तो अगर जनरल कैंडिडेट्स की बात करते हैं, टोटल 44 सीट्स है, 40 ओपन है। अगर आप फ्रीडम फाइटर कैटेगरी में आते हो तो एक सीट आपके लिए रिजर्व है, आर्मी मैन के लिए वन सीट है और फिजिकली हैंडीकैप के लिए दो सीट है। ओबीसी के यहाँ स्पेसिफिकली 27 सीट्स है। इसी तरीके से क्लासिफिकेशन करके टोटल 30 सीट्स बन जाती हैं उसके लिए, ठीक है। एससी के लिए ओपन जो सीट्स हैं वो 20 है और बाकी टोटल सीट्स यहाँ पे 23 है। ओके, एसटी कैंडिडेट के लिए दो सीटें रिजर्व्ड है, ठीक है, टोटल सीट इसमें दो ही है। ओके, और साथ में जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है यहाँ पे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, टेन सीट्स है और इसमें वन सीट फिजिकली हैंडीकैप को रिजर्व करते हुए टोटल इलेवन सीट्स, ठीक है। तो अनरिजर्व के लिए टोटल कितनी हो गई? 44, ओबीसी के लिए 30, एससी के लिए 23, एसटी के लिए दो, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 11 और इन सबको मिला ले टोटल सीट 110 है। इसके लिए आप फाइट करेंगे examination. Second important thing, application कैसे भरनी है उसको मैं अलग से बता दूंगा, आपको वीडियो बना दूंगा। एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन मोड में ही भरनी है, जो लिंक दिया गया है वहां आपको रजिस्टर करना है, लॉगिन करना है और वहीं पे आपको पेमेंट करके पूरी एप्लीकेशन भरनी है। तो पहली चीज क्या है, ऑनलाइन भरनी है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, एग्जामिनेशन फी कितनी है, मतलब एप्लीकेशन फी कितनी है, टू थाउजेंड रुपीज है अनरिजर्व्ड और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। ओके, जो ओबीसी कैंडिडेट है जनरल के लिए कितनी फीस है, टू थाउजेंड रुपीज और twelve hundred rupees S C S T candidates के लिए है। तो दो कैटेगरी है और कैटेगरी वाइज आपको पेमेंट करना है। दो हजार रुपए जनरल ओबीसी और बारह सौ रुपए S C S T candidate. Payment आपको ऑनलाइन ही करना है, फॉर्म आपको भरना है ऑनलाइन। देखते हैं एग्जामिनेशन के बारे में। एग्जामिनेशन 19 दिसंबर संडे वाले दिन होगा और जैसे कि बताया तीन घंटे एग्जामिनेशन 11 से 2 बजे 180 मिनट और तीन घंटे का पेपर होना है।
आपको 10 बजे रिपोर्ट कर लेना है सेंटर पे, एक घंटा पहले आपको रिपोर्ट करना है, ठीक है। अब एडमिट कार्ड पे लखनऊ सिटी में वेन्यू पड़ना है, तो उसका सेंटर कहाँ पड़ेगा? लखनऊ में ही पड़ेगा। अभी जो दिखा रहा है वेन्यू दिखा रहा है, लखनऊ में ही सेंटर्स पड़ेंगे। पेपर कैसा होगा? पेपर होगा total multiple choice, okay, objective multiple choice response होगा, एक के चार आंसर दिए रहेंगे multiple choice question. Paper online होगा, ऑफलाइन होगा? सेकंड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, पेपर होगा ऑफलाइन, ओएमआर शीट पे आपको देना है, कंप्यूटर पे कोई एग्जामिनेशन नहीं देना है, ठीक है। कितने क्वेश्चंस होंगे? 200 क्वेश्चंस होंगे। कितने होंगे? 200। तो 200 एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं और आपको ओएमआर शीट पे इसका आंसर देना है, तीन घंटे के अंदर 200 क्वेश्चन, ठीक है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज, एक मार्क का एक क्वेश्चन हुआ तो टोटल 200 क्वेश्चन है तो 200 मार्क्स का पेपर हो गया। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बहुत अच्छी चीज है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, 200 मार्क्स का पेपर होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन, पेपर सिर्फ इंग्लिश में होगा, हिंदी में पेपर नहीं होना, याद रखिएगा, ऑफलाइन होगा, इंग्लिश में होगा, हिंदी में पेपर नहीं होगा। सिलेबस देखिए, सिलेबस सेम टू सेम वही है जो एबीवीएमयू वालों का था। सिलेबस में पांच सब्जेक्ट है, nursing aptitude, physics, chemistry, biology, English and general knowledge बीस बीस परसेंट, इंटरमीडिएट स्टैंडर्ड का। ये सेम सिलेबस एबीवीएमयू का भी है, ठीक है, जो सेट एग्जामिनेशन उत्तर प्रदेश में करा रहा है, ठीक है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी रखा है इन्होंने, जैसे एबीवीएमयू सेट में फिफ्टी परसेंट है तो इनका है पचास परसेंट जनरल कैटेगरी के लिए, ओके, और forty percent S C S T OBC के लिए। तो थोड़ा सा रिलैक्सेशन है कि पास अगर आपको खाली करना है एग्जामिनेशन तो एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल के लिए, और S C S T OBC के लिए चालीस परसेंट होने चाहिए। सिलेबस सिलेबस आपका चालीस क्वेश्चन नर्सिंग एप्टीट्यूड, चालीस क्वेश्चन फिजिक्स, चालीस forty chemistry, forty biology, forty English and general knowledge. Results की अब बात कर लेते हैं, ठीक है। रिजल्ट आपका चौबीस दिसंबर को आ जाएगा। बहुत फास्ट प्रोसेस है इनका, लेट आया है फॉर्म लेकिन एडमिट कार्ड फटाफट, एग्जामिनेशन फटाफट, रिजल्ट चौबीस दिसंबर को आ जाना है। मेरिट लिस्ट आपकी प्रिपेयर होगी किस बेसिस पे? आपके जो मार्क्स आने एंट्रेंस एग्जामिनेशन। तो इंपॉर्टेंट चीज एक और ध्यान रखिए, नीट का कोई रोल नहीं है, नीट के थ्रू इसमें एंट्री नहीं होनी है। और अगर टाई हो जाता है किसी के मार्क्स, ठीक है, मतलब दो लोग के एक ही जैसे मार्क्स आ गए, तो क्या होगा, जिसके हायर मार्क्स होंगे बायोलॉजी में, फिर केमिस्ट्री में, फिजिक्स में, उसी ऑर्डर में उसको सीट अलॉट की जाएगी। या अगर बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स में भी मार्क्स सेम है तो जो हायर एज का स्टूडेंट होगा उसको ये मिल जाएगी, ठीक है। अगर दोनों की एज भी सेम है तो वहां पे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जैसे नेम होगा कैंडिडेट का, वहां पे उस हिसाब से सीट अलॉट की जाएगी, ठीक है। मेरिट लिस्ट जो बनेगी वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस बननी है, नीट का यहाँ पे कोई रोल नहीं है। काउंसलिंग की बात कर लें, देखिए काउंसलिंग भी बहुत तेज करा रहे हैं। सत्ताईस दिसंबर को first counselling, second counselling thirty दिसंबर तक सारी हो जाएगी। तो इंडियन नर्सिंग काउंसिल का एक आया था ना कि फर्स्ट जनवरी से आपको सब चीज कर लेनी है, देखिए kgmu कर रहा है।
27 दिसंबर को फर्स्ट काउंसलिंग है, 30 दिसंबर को सेकंड काउंसलिंग, सारी सीट अलॉट हो जाएगी। काउंसलिंग के समय आपको तीन सौ रुपए जमा करने हैं, याद रखिएगा तीन सौ रुपए जमा करने हैं। जब काउंसलिंग हुई हम बता देंगे उसको अलग से फाइनेंस ऑफिसर को, ये आपका नॉन रिफंडेबल है। और जब आपको सीट अलॉट हो जाएगी पांच हजार रुपए अलग से आपको जमा करने होंगे। जब आप एडमिशन लेंगे तो ये रिफंड हो जाएगा। रिफंड कब होगा? जब वो एडमिशन ले लेगा। ठीक, तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको अभी फॉर्म भरना है। सबसे पहले आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर आप जैसे ही कर लेंगे वैसे ही फिर आपको लॉगिन करना होगा। देखिए यहाँ रजिस्ट्रेशन की आईडी आ रही है, ठीक है। यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम लिखना है, middle name, last name, mobile number बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बच्चे बहुत मिस्टेक करते हैं, बार बार मोबाइल नंबर चेंज कर देते हैं, फिर उनको बाद में बहुत प्रॉब्लम होती है। ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर वही रखिएगा जो आप यूज करते हैं। पासवर्ड जनरेट करना है, कंफर्म करना है और कैप्चा डाल के यहाँ सबमिट कर देना। एक बार आप जब रजिस्टर कर देंगे फिर आपको लॉग इन करना पड़ेगा, ठीक है। आपको करना पड़ेगा लॉग इन, क्योंकि आपका जो आईडी पासवर्ड जनरेट हुआ, फिर उसी जो आपने ईमेल आईडी पासवर्ड जनरेट किया, फिर आपको यहाँ पे लॉग इन करना है। लॉग इन करने के बाद आपको पहले पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद आपको सारी पर्टिकुलर्स अपने भरने हैं और भरने के बाद आपको अपलोड करना है अपना सिग्नेचर और अपना थंब इंप्रेशन। तो कैसे वो फॉर्म भरना है इसका अलग से हम वीडियो बना देंगे। अभी आपको जो कंफ्यूजन है हमें दूर करनी हमने बता दिया है। फॉर्म निकल आया है, अभी डेट है इलेवन दिसंबर तक, आराम से अप्लाई कर सकते हैं। जल्दीबाजी में कोई गलती मत कीजिएगा। कोई कंफ्यूजन है कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखिएगा। सब्सक्राइब कर लिए चैनल, हमारे चैनल साथ बने रहिए। इसकी तैयारी भी हम अलग से कराएंगे। और best of luck for all your examinations and thank you, thank you, thank you very much.